सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं physics में magnetic field के टेन मोस्ट इम्पोर्टेंट formulas के बारे में। इन formulas से लगभग हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सो चलो शुरू करते हैं।
तो इसमें फर्स्ट फार्मूला है सीधे धारावाही तार द्वारा चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना। तो उसका फार्मूला होता है mu naught I upon four pi D cos theta one minus cos theta two. इसमें थीटा वन ये एंगल होता है और थीटा टू ऊपर वाला एंगल होता है। ये कोई पॉइंट पी है, यहाँ पर इस तार द्वारा अपन को magnetic field ज्ञात करना है, तो उसका फॉर्मूला ये होगा। अब अगर इसी धारावाही तार को इन्फिनिटी ले ले अपन, अनंत लंबाई का ले ले, तो उसके लिए फॉर्मूला बन जाएगा B is to mu naught I upon two pi D, क्योंकि उस फॉर्मूले अपन Q one is to zero रखेंगे और Q two is to one eighty रखेंगे, क्योंकि ये एंगल है थीटा वन, वो तो ऐसे इन्फिनिटी जाता जाता एकदम जीरो की तरफ टेंड करेगा, और जो थीटा टू है वो वन एट्टी की तरफ टेंड करेगा। तो थीटा वन उसमें लेंगे जीरो एंड थीटा टू एक सौ अस्सी डिग्री रखेंगे, तो जो वैल्यू निकल के आएगी वो आएगी B B is to mu naught I upon four pi D. अब अगर अर्ध अनंत वायर लें तो उससे जो magnetic field निकल कर आती है वो है mu naught I upon four pi D, क्योंकि इसके लिए थीटा वन हो जाएगा ninety degree and theta two हो जाएगा वन एट्टी डिग्री। तो ऊपर वाला फॉर्मूला था जो अपना B is to mu naught I upon four pi D cos theta one minus cos theta two, तो यहाँ पे थीटा वन का मान नाइन्टी रखेंगे तो ये जीरो हो जाएगा, और थीटा टू का मान वन एटी रखेंगे तो ये माइनस वन हो जाएगा, माइनस वन और minus is to plus one हो जाएगा, और इसकी वैल्यू होने जाएगी mu naught upon mu naught I upon four pi D. अब अपन बात करते हैं सेकंड फॉर्मूले की। सेकंड फॉर्मूले में वर्ताकार धारावाही तार द्वारा केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना, तो उसका फॉर्मूला होता है B is to mu naught I upon two R. अगर वर्ताकार धारावाही तार के एक्स पर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना हो तो उसका फॉर्मूला होता है mu naught I R square upon two X square plus R square की पावर थ्री बाई टू। और उससे इस फॉर्मूले से अपन केंद्र वाला फॉर्मूला भी ड्राइव कर सकते हैं। इसके लिए अपन को एक्स को जी वैल्यू जीरो रखनी होगी, क्योंकि अपन अब केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की वैल्यू फाइंड कर रहे हैं। तो एक्स की वैल्यू यहाँ पर जीरो रखेंगे तो जो बी की वैल्यू आएगी वो आएगी mu naught I upon two R. अब अपन जनरल फॉर्मूले की बात करते हैं। हमारे को पूरा वो एक वर्ताकार न देकर हाफ वर्ताकार दे दे या कितना भी दे दे वर्ताकार, जैसे अपन इस इतने से वर्ताकार तार द्वारा केंद्र पर magnetic field ज्ञात करेंगे, तो उसके लिए जो फॉर्मूला है वो है mu naught I upon four pi R square into R into theta.
हम अपन को मान लो कि अपन को एक वर्ताकार धारावाही तार द्वारा चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है, जो अपन ने ऊपर जो फॉर्मूला डेराइव किया था वो इससे भी हो जाएगा। उसके लिए थीटा की वैल्यू अपन को क्या लेनी पड़ेगी, टू पाई, क्योंकि अपन पूरे एक वर्ताकार वायर द्वारा केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करेंगे। तो थीटा की पाई अगर टू पाई, थीटा की वैल्यू अगर टू पाई यहाँ पर रखेंगे तो उसका यहाँ पर जो वैल्यू निकल रख कर आएगी वो सेम यही आएगी, mu naught I upon two R, mu naught I upon two और हमारा तीसरा फॉर्मूला है एम्पियर का नियम। एम्पियर का नियम आप जानते होंगे, integration close integration B dot D L is equals to mu naught epsilon I. यहाँ पर एप्सिलॉन आई है लूप को पार करने वाली धाराओं का योग, और ये एक काल्पनिक लूप होता है, आपको पता ही होगा। उसका अपन लाइन इंटीग्रल लेते हैं और इस पूरे को लाइन इंटीग्रल बोलते हैं। तो इसकी value mu naught upon mu naught sigma I के इक्वल होती है। सोलेनॉइड मतलब परिनालिका में चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना, तो परिनालिका में चुंबकीय क्षेत्र होता है B is equals to mu naught N I. यहाँ पर एन प्रति एकांक लंबाई में घेरों की संख्या है। और फिफ्थ नंबर का फॉर्मूला है टोरोइड के कारण चुंबकीय क्षेत्र। तो टोरोइड के कारण चुंबकीय क्षेत्र होता है B is equals to mu naught capital N I upon two pi R. यहाँ पर कैपिटल एन है घेरों की, टोटल घेरों की संख्या। और सिक्स नंबर का फॉर्मूला है चुंबकीय बल, मैग्नेटिक फोर्स, वो होता है F vector is equals to Q V cross B. यहाँ पर we velocity और बी magnetic field है, चुंबकीय क्षेत्र है। और अगर इसका मोड ले तो ये आ जाएगा Q V B sine theta. और इसे याद रखना चाहिए तो क्वाब से याद रख सकते हैं। और जो ये थीटा है वो वी एंड बी के बीच का एंगल होता है। और ये नाइन्थ फॉर्मूला है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। अगर कहीं भी अगर एफ नेट जीरो हो रहा है, टोटल जो फोर्स है वो जीरो हो रहा है, तो वहाँ पर E is equals to minus V cross B होगा। वी वही वेलोसिटी है और ये magnetic field है और ई इलेक्ट्रिक फील्ड है। तो ये फॉर्मूला याद रखना, ये बहुत जगह यूज आता है। और टेंथ नंबर का फॉर्मूला है धारावाही तार पर चुंबकीय बल। कोई धारावाही तार है मान लो, तो उस पर चुंबकीय बल कितना होगा, तो इसकी लंबाई एल है, तो इस पे जो फोर्स लगेगा वो होगा F is equals to I L cross B. यहाँ एल लेंथ है वायर की और बी magnetic field आई और आई यहाँ पर करंट होगा। एक और फॉर्मूले की और बात करते हैं, ये फॉर्मूला भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इस फॉर्मूले से भी बहुत से एग्जामों में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये दो समांतर धारावाही तारों के बीच चुंबकीय क्षेत्र है। अगर दोनों तारों में अगर करंट सेम डायरेक्शन में है तो उनमें जो फोर्स लगेगा वो है mu naught I one I two upon two pi D, और ये फोर्स आकर्षण का आकर्षण वाला होगा।
अट्रैक्टिव फोर्स। और अगर धारा ऑपोजिट साइड में है, एक वायर में अगर ऊपर जा रही है और सेकेंड वायर में नीचे की तरफ आ रही है, तो उसके लिए फॉर्मूला तो सेम ही होगा, mu naught I one I two upon two by D, but ये जो फोर्स होगा वो प्रतिकर्षण का फोर्स होगा, रिपल्सिव फोर्स। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.